कि लेट उसी दिस एंसी क्यों अंडर विच रेगुलेशन अपाइंटमेंट आप कॉंपिटेंट पर्शन एंड ओपीटेंट पर्शन और मेड इन सी अमर्ट तौजन सेवंटेंट और यहां पर ऑप्शन देदी आपको ठीक है कि किस सी अमर्डोजार सता के किस रेगुलेशन करता है कॉंपिटेंट पर्शन और ऑफिच्छ एल्स का आपाइंटमेंट होता है यह बता ना हो ठीक है तो तो कि फ़र्स्ट अपन कई बात हैं कि हम कई बाट चैनल में बोलें एक बार नहीं कुए बहुत है अपूसेल के विवारण में बताए थे तीन वार ठीक है उनको प्रपूर लेंगे पूरा रेजुलेशन सब्सक्राइब सब्सक्राइब करता है औरdes कोन प्रसें का पैंट मेंट होता है और कोन लोग सामिल होते नोग सामिल होते बताएते ओपीचियल में तीने तो पातिया रखना है बरका बात नहीं है अफिचल के डिपेशन क्या क्या बोला अपाइंटिंग अथाटी को रहे इनका ओफिचल का किस पर पर सिंग कमाइंड में अपाइंटमेंट हुआ है अवेशन का ओफिचल क्या अवेशन कर दो भ्या अपाइंट में अपाइंटना गय जपीचल के आप एक रखना अपाइंट में अपाइंटना सब्सक्राइबगर लिए कर दो इसिस्टेंड मेनेजर, वेंटिलेशन आपिसर, सेप्टी आफिसर, डस्ट इंचार्ज, सेंप्लिंग इंचार्ज, एन्वर्मेंट, माइनिंग सर्दार, सर्वेर, एंड इंजिनियर, होगे ना बैटर नो, क्या बोला, कुछ बोला या, अफिसियल का मतलब है, कि जिसे खान क मालिक, एजेंट या मेनेजर ने निक्त किया हो, जो की माहिन या उसके किसी भाग के सुपर्विजन के लिए निक्त किया गया हो, और जिसमें यह अभी जो नाम बोले यह नौ आदमी सामिलो तो ठीक है, आगे बढ़ते, कॉम्पीटेंट परसन को भी बताऊंगे कई बार, फिर एक बार सुन लिजे ताकि कहीं कोई नहीं देखागा, तो यह वीडियो देखेगा, तो यहां काम आजाएगा, इसमें चार गोबाद बताई थे, कितना बाद बताई थे, चार गोबाद, क्या बताई थे, किसके लिए कॉम्पीटेंट परसन आप अपाइंट करते हैं, कोई काम के लिए, कोई मसनरी के लिए, कोई प्लांट के लिए, किसी ओपरेशन के लिए, इसी दिल्द करते हैं, तो वो आज में 20 साल से कम का नहीं होना चाहिए, जिसे मेनेजर ने नियुक्त किया होना चाहिए, और जो की, जिस काम के लिए उसको अपाइंट किया गया है, चाहे सुपरविजन के लिए है, काम करने के लिए है, उसके लिए वो रिस्पोंसिबल होगा, और चोता बाद इसमें, और जो उसको जिम्मेदारी दी जाएगी, उसके लिए वो जवाब देह रहेगा, और इसमें सत्मार भ किस संबंध में बोल रहा है इस competent person को किस संबंध मोल रहा है competent person in relation to any work or machinery plant or equipment means a person who has attained the age of 20 years and who has been duly appointed in writing by the manager as a person competent to supervise to perform that work or to supervise the operation of that the atmosphere plant or equipment and who is responsible for the duties assigned to him and includes a sufferer ठीक है competent person छोटा होता है official में बड़े आदमी आते हैं साहब लोग आते हैं supervisor आते हैं इतना दिमाग में रखिये गा और आपका जो helper हुआ, electrician हुआ, feeder हुआ, operator हुआ, they are also operator सब जो भी आज मी काम करता देया competent person वो क्या हुए, competent person आपका माइनिंग सर्दार और में ऑफिसियल भी है, but he is also competent person, but he is also competent person लेकिन senior official में माइनिंग सर्दार नहीं आता है, सर्दार नहीं आता है, उसमें manager से नीचे और सर्दार से उपर के जो भी होंगे, मतलब manager और सर्दार के बीच के जितने भी persons होंगे, they are senior officials, ठीक है, अब उसको बाद में देखेंगे, तो appointment of competence, appointment of official and competent person किस regulation में दिया है, in which regulation, regulation 35 में दिया, पाज को बाद बोला है, क्या बोला है, पाज को बाद बोला, मेरे टाइम पर इस regulation का number हुआ करता था 36, ठीक है, अभी हो गया है, 35, पाज को बात बोला है, कितना बात बोला है, पाज, पहला बात, बताने के पहले हमें बताए, अभी जो हम definition कहले बताए थे आपको, कि चाहे आपका competent person हो, चाहे आपका official हो, इनका supervision से संबंध है, है न है, है कि नहीं, तो हम जो भी officials को appointment करते हैं, या competent performing of the work को छोड़ दिया जाए, तो कहीं कहीं के लिए करते हैं, छोड़ दीजे सबको, सरदारों और मैंने को ले लीजे, आप लोग उसी का नगजा में बैट रहे हैं, क्या काम करेंगे आप माइस में जाएंगे तो, inspection करेंगे अपने shift में, the shift में है तो, माइन का inspection करेंगे, और यह आपके performance है, तो मसिं का inspection करेंगे, इंजिनियर इंस्पेक्शन, मस्नरी का inspection करेंगे, करेंगे के नहीं करेंगे, जो भी operations हो रहा है माइन में, उसका supervision करेंगे, थारो supervision करेंगे, करते हैं यहींने कम के लिए official को रखते हैं जी, इसके लावा और क्या करते है, मसीन आपका सावेल है, पंप है, CHP है, क्रसर है, यह सब मसीनरी है, डंपर है, सावेल है, अक्जिलेरी पेन है, बुस्टर पेन है, मेकानिकल वेंटिलेटर है, में मेकानिकल, यह सब को installation करना भी न पड़ेगा, यह काम के लिए पाइंट करता है, ठीक है, तो आपका जो पहला सब रिगलेशन है, जिसके तहर सब रिगलेशन, वन आप 35 के तहर, अफिसियल और कॉंपिटेंट परसन का अपाइंटमेंट होता है, ठीक है, उसमें क्या बोला है, जिए पाइंट तुम्पिटेंट परसन इंकलुडिंग ओफिसियल और टेकनिसियंस, अज एस सबसरीट तु सिक्योर इन इच वर्किंशिप्त अर यह जो भी हम चार बात बताएंगा, प्रवाद बताए बैठा क्या बोला कुछ नहीं बले बला इस सिंपल सा भासा में बोले हैं देखे सुनिये का वर्ड को ध्यान दख्षे के हिंजी में बोल दूगा दा ओनर एजेंट और मैंजर साल पाइंट मतला ओना एजेंट और मैंजर आपाइंट करेंगे प्रतेक वर्किंग सिप्ट में निमनलिकित को क्या करने के लिए सिक्योर करने के लिए जरूरी होंगे इस सविशन टूसी को इनिफ वर्किंग सिप्ट और याँ चार को काम दिये सव जलेशन वन चांतर गार आपको चार बात को इंस्रों करने के लिए सिक्योर करने के लिए पेर कौम्पिटेंट पर सर और अफिशल उतने संद्या में निकत के जांगे जितना की जरूरी है कोणकों चीट के लिये टे खाइक लिए इंस्पेक्शन अब दा मानों इंस्पेक्शन अब्दा मार्पर अबैर मैं ऋश्राल ए 2-3 मिन लिखा भी इत्व इस्पेक्शन अब ऑफ here इन्सुपमेट देख एंड इन्सुपमेंड देख द में जोंब्हसी नुस्मेपशन करने के लिए माइन या उसके किसी बाग का इंस्पेक्शन करने के लिए उतने नंबर में competent person officials और technicians को owner agent or manager appoint करेंगे जितने की जरुरिये वो starting बोला the owner agent or manager shall appoint such number of competent persons including officials and technicians as is sufficient to secure in each working ship to inspect the mind our part thereof and equipment thereof thorough supervision how about the police because the body a three cases thorough supervision thorough supervision of all operations in the mind today thorough supervision of all operations in the mind 3rd का बतायता वेटा running installation सब्चे पहले installation करेंगे जब रिस्टोलेशन रणिंग रणिंग मतलब मसें चलाना operation इस्टोलेशन रणिंग एंड मेंटेनेंस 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 आप मसीनरी और एक और बात है च्यार बाथ के लिए थीन तो लिए आप शुण में चैप्सेट का इंस्पेक्शन कर रहे है के आवह सभी की यह वह मांएगर को है केकर कोले सय एक तल सब वेकानिकल को ठीख है यह शब करेंगे स्विप्वास इसके अलाव आपट देखेंगे साज दिन में wün सोलेस्टापिन करना है 14 दिन में वेंटिलेशन का करना है वह बी तो है क्रिच केंटिन रखना आपको और भी दूसरे इस्टेटिरी प्रोविजन्स का पालन करना है करना है ना तो उनको फालो करने के लिए उनको लागू करने के लिए भी आपको कॉंपिटेंट पर्शन और अफिस्यल्स रखना नहोंगा रखना होगा तो कही के लिए कही के लिए कि इन्फोर्स्मेंट अप्ड़ रिक्वार्मेंट सब्ड़ एक्ट एंड रूल्स और एंड रेकुरेशन्स मेट देर अंडर अभी इसको इत्ताला मचला नहीं लिखते जो बच्चा लोग डिगरी डिप्लोम आले होगे जो इस्ट्रे अभी रिक्रूट्मेंट वाले के तो छौटा सुनगी काम चल्जागा नहीं डिग्रेशन्स में भाला इंफोर्स्मेंट अप्ड़ इस्टों प्रोविचन्स पही बाद बूल रहू हूं एक्ट्वर्स्मेंट अब दा इन्फोर्स्मेंट अप्ड रिक्वार requirement of the requirement of the force meant of the requirement of the a את rules and rules are regulation our regulations meant they are under मेत मेंट हैं रूसे रूसे बने हैं मैसेट की जो पुल रहे उसको पूरा करने कि लिए माइसेट के अंधिर कोई रूसे प्रति पूर्थी तु ठीक है रूसे मेंड यह झाल परकाश से क्या प्रक्रफेंट करते हैं कॉंपिटेंट पर साने नवीजल्स को किस रेगुलेशन के तहर अंडर सब रेगुलेशन वन आप रेगुलेशन थाटिपाइप अब सियमार 2017 नेच्स्ट अब कहां चलेंगे आप सब रेगुलेशन नंबर दो के तरब यह समझा ना मैटा आया तो आप सब रेगुलेशन यह अभी हैं क्या देखर देख मैंत वनच सब रेगुलेशन और इसमें लाइसमें चांश मरुगरेशन टू क्या बता हैं मेंरे शच्वेंधिय typu बोलता है कि आपका जो सेंट शींट है लिए सेखेट grass भूत said nahit covert वो एक असिस्टेंट कम से कम एक सिस्टेमर के अधिन रहेंगा और अननी कैस में एक एक्श्प्रेज्ट जोर मेन के रहेंगा इसको कोरें गवाचा इसकोन इंस्यर करेंगा और कॉर्ण करेंगे उनर्य एजन्ट्र मैनेजुर्ण सेल अरेंच दैट दूरिंग इच अटनुट सिफ एंड नाइट सिफ सेल बी अंडर दे जन्रल सुपर विजन आप एट लेस्ट वन असिस्टेंट मेनेजर एंड अप एक्सप्रेंजड ओर में इड़ अधर केसेश और अन्य केसेश में पतार जिफ्ट है जन्रल सिफ्ट है तो उसमें आप जो है न और कोई एक्सप्रेंज और में आप एक असिस्टेंट मेंजर कम से कम रखना होगा सब्सक्राइब का एक नैट शुक्तम एक इतना पुला इसका लिखने की जरत है अर शुमर याद रखुण है क्या पुला में कुछ शो तो लिए इतने बोला डावरेजन मेनेजर सब एक दूरीए अप्टरून शेप एंड नाइट सिफ ऐड से अड़न अड़ शुपर एड आप एक्स्पियर्स वर्मेंड इन अगर किस होगे नमबर तीन सब रेगुलेशन 3 आप रेगुलेशन 35 क्या बोलता है बेटा रात का टाइम भी है बेटा पंक्वा चराएंगे आवाज आएगा परसी ना रहा है का अम इतना जृण पूर्व कर समझा समझा के बता रहे हैं तो उसका फैदा उठायेगा और नहीं उठाने हैं तो उक्राहली हम का कर सकते तर्टि इसमें भी जूम्मिधारी एक फांट में किसकी जूमिधारी ही किया मैनेजर की का मैनेजर जी माजा जी है it's like the responsibility of the manager to see that all the person appointed under subregulation 1 are competent जूबी regulation subrelation 1 regulation 35 के subrelation 1 किया दिन जितने भी आदमी appoint हुए है वो क्या हो competent रहे competent है इस बात को सुनिस्चित करेंगे ठीक है कौन सुनिस्चित करेंगे मैनेजर साब सुनिस्चित करेंगे पर सब्लेशन नमबर फोर इस सब्लसक्राइशन नमबर फोर दुखते हैं सब्लड़्वरेशन पांच जो अच लáoतर यह सर आपको मिलता है तो दो गोपी मैनेजर अपीस में रहता है है कौपी आपको दे már दे आए तो एजए सक भार दे देगा किसी को इंजिनियर में दिया इंजिनियर लिग देगा किसी को ब्लस्टिंज अबसर करके उसको उसका इसका विशाइड अगया अफाट पाच के ता अथरवाई जेसं देते हैं सब्रेशन पाच किसका रिगुलेशन पाइटीस का ठीक चार में क्या है चार में क्या बोलता है और कॉपीज अब अपाइंटमेंट अंडर सब्रेगुलेशन वाण सेल भी मेंटेंड इन बाउंड पैक्स बुक वह जो बोलता है दो एक इतना बढ़का बुक रहता है उसी को बाउंड पूस्ट बेक बोल रहा है बाउंड पैस्ट बुक बीपी एक मेनेजर को ही रट लेता है और एक उस प्रेगुलेशन वाण सेल बीमेंटेंड इन बॉंड पैक्स बूख एंड ये कॉपी अप्ली स्ट आप कंपिटेंट पर संसेल बीमेंटेंड यह इतना ही बुलता है और यह पाचवा में क्या बोलता कुछ नहीं है आपके आपन यह अथराइजेशन के लिए मिला है वो कंपिटेंट है कि एगा उनको अनको जलका है मैनेजर साथ की जितने लोगको अट्राइजेशन मिला है वो कंपिटेंट है तो उनका जो फ्रीटेशन पहले से किसी उनके परेजर मैनेजर साहाइब ने प्लinnीすご कर देंगे यह तो प्रेस्वर निशू करदेंगे यह इसू प्रेस्वर मतलब यह तो एक नया अथ्राजिशन दे देंगी है ठीक है ? अई अदी आपको पोज़ लें कि अथ्राजिशन किसके तहत होता है ? अपइंटमेंट तोरेकूर सर्थ पाइन्पिस के सब्लेशन मन के तहत होता सब्सक्राइब करते हैं कि बहुत हम मेनत से समझाने का प्रयास किया आप लोग कोई दी समझ आया होगा जब आप यह वीडियो को पूरा देख लिजेगा तब हमको बताईएगा कि यूटू में बताईगा ठीक था नहीं ता इसमें और क्या सुधार किया जश्करता एक और एक बाद बताएते हैं बच्चा लोग बार बार पूशता है सर मेटा निटी लिए उप चबशी के अबारा वीग वार्ट सब्सक्राइब कहलते रहता है अर प्रमानिक के तहर आपको कित्ता दिन मिला हुआ है बारा वीग बारा वीग में बारा सब्सक्राइब तो उत्रही रखिए जब ओए चल लागोएगा तो बारा वीग को भूल जाईएगा चबिश वीग को पकड़ लिगेगा कौनू दिक्कत है